पुरोला से बीजेपी के विधायक दुर्गेश्वर लाल अपनी ही पार्टी के वरिष्ठ नेता और वन मंत्री सुबोध उनियाल के घर पर पहुंचे। विधायक की मांग थी कि उनके क्षेत्र में तैनात दो आईएफएस अफसरों को तत्काल सस्पेंड कर दिया जाए। मंत्री महोदय ने इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। इसके बाद विधायक चाहते थे कि दोनों आईएफएस अफसरों को वहां से हटा दिया जाए, कहीं दूसरी जगह अटैच कर दिया जाए। मंत्री ने इस बात को थोड़ा सा गंभीरता से लिया और पीसीसीएफ जो विभाग के प्रमुख होते हैं अनूप मलिक, उन्हें अपने आवास में बुला लिया। ज्ञापन जो विधायक ने दिया था उस ज्ञापन पर मंत्री महोदय ने जांच के आदेश लिख दिए कि जो मांग विधायक और स्थानीय ठेकेदार कर रहे हैं उनकी जांच करा दी जाए। लेकिन दुर्गेश्वर लाल को यह बात नागवार गुजरी और उन्होंने पीसीसीएफ अनूप मलिक के हाथ से विधायक की मांग पत्र पर मंत्री के जांच के आदेश को लिया और फाड़कर वहीं हवा में उड़ा दिया। इसके बाद हंगामा थोड़ा ज्यादा बढ़ गया और विधायक मंत्री के आवास के बाहर ही धरने पर बैठ गए। यह खबर है, लेकिन इस खबर के पीछे की असली सच्चाई क्या है, गड़बड़ कहां पर हुई है और किन गड़बड़ों को थामने की कोशिश विधायक कर रहे हैं और क्यों अपने क्षेत्र में वो कानून का राज नहीं होने देना चाहते, ये सारी बातें लेकर मैं आपके सामने एक बार फिर से हाजिर हो गया हूं। लेकिन मैं आगे बढ़ूं उससे पहले मेरे दो विशेष आग्रह हैं। खबर को आखिर तक जरूर देखिएगा और इस खबर पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर जाहिर कीजिएगा। नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. Uttarakhand का एक पिछड़ा हुआ क्षेत्र माना जाता है पुरोला। उत्तरकाशी जनपद का यह क्षेत्र अपनी खूबसूरती के लिए जाना जाता है, ट्रैकिंग के लिए जाना जाता है, खूबसूरत पहाड़ों पर खूबसूरत वनों के लिए जाना जाता है। हजारों लाखों लोग यहां पर सैर सपाटे के लिए आते हैं, ट्रैकिंग करने के लिए आते हैं। लेकिन यहां पर अव्यवस्था ज्यादा ना फैले, इसके लिए दो तीन महत्वपूर्ण निर्णय हुए हैं। 2016 में एक निर्णय चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन ने किया था कि केदार कांठा ट्रैक पर जो यात्री या टूरिस्ट जाते हैं उनकी संख्या निर्धारित की जाए और वो संख्या 150 निर्धारित कर दी गई।
नैनीताल हाईकोर्ट ने 2018 में एक आदेश पारित किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि बुग्यालों के संरक्षण को लेकर महत्वपूर्ण योजना राज्य सरकार को बनानी चाहिए। इसलिए उत्तराखंड के फॉरेस्ट ऑफिसर केदारकांठा ट्रैक पर कड़ी नजर रखे हुए थे, क्योंकि चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन का आदेश और नैनीताल हाईकोर्ट का आदेश का पालन उनको करना था। लेकिन खबर है कि गांव वाले इस ट्रैक पर कई चोर रास्तों से पर्यटकों को लेकर पहुंचते रहते थे और वन विभाग के अधिकारी अपनी आंखें बंद कर लिया करते थे। लेकिन वर्तमान में नियम कायदों को लेकर थोड़ा सख्ती कर दी गई और ये दुर्गेश्वर लाल को थोड़ा नागवार गुजरा। दूसरा मामला यह है कि 2023 के मध्य में जब बारिश शुरू हो रही थी उस समय खबर आई कि वृक्षों का अवैध रूप से कटान हो रहा है। इस पूरे प्रकरण को मीडिया में जबरदस्त कवरेज मिली और इसके बाद जांच के आदेश अधिकारियों के द्वारा, वन मंत्री के द्वारा और आखिर में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के द्वारा दिए गए। आश्चर्यजनक बात यह है कि गड़बड़ झाले में 16 लोगों को सस्पेंड कर दिया गया। एक और मामला प्रकरण में तब आया जब मुख्यमंत्री की घोषणाओं से संबंधित बहुत सारे कामों की जांच कराई गई और उन कामों में गड़बड़ी पाई गई। इसके बाद नवनियुक्त डीएफओ महोदय ने कई कामों को रोक दिया, क्योंकि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने भ्रष्टाचार पर एक तरीके से कड़ा रुख अपनाया हुआ है पूरे प्रदेश भर में, और जिस क्षेत्र में ताजा ताजा गड़बड़ी पकड़ी गई हो वहां पर तो कोई भी गड़बड़ी करने की उम्मीद नहीं की जा सकती, और वहां पर जब गड़बड़ियां पकड़ी गई तो कामों को रोक दिया गया। विकास कार्यों को रोके जाने पर दुर्गेश्वर लाल का पारा चढ़ गया और वो अपनी सरकार के खिलाफ मुखर होते हुए नजर आए। लेकिन ये बात बताने में दुर्गेश्वर लाल कामयाब नहीं हुए कि आखिर उनके क्षेत्र में गड़बड़ी हुई क्यों। तो फॉरेस्ट के क्षेत्र में अवैध रूप से घुसपैठ का एक तरीके से समर्थन कर रहे थे पुरोला के विधायक, ऐसा लगता है। एक बात मैं यहां पर आपको और बताऊं, एक फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है। इस एक्ट के तहत ही फॉरेस्ट क्षेत्र में तमाम निर्माण के कार्य होते हैं। एक वर्किंग प्लान बनता है जो 10 साल तक के लिए चलता है, मतलब 10 साल की प्लानिंग होती है।
वो प्लान ऐसा नहीं है कि उसको कोई अधिकारी अप्रूव कर दे, वो प्लान कोई ऐसा नहीं है जिसको वन मंत्री अप्रूव कर दे, वो प्लान ऐसा नहीं है जिसे मुख्यमंत्री अप्रूव कर दे। भारत सरकार उस वर्किंग प्लान को अप्रूव करती है। लेकिन विधायक चाहते हैं कि उनके क्षेत्र में जो भी काम हो उसमें किसी की दखलंदाजी ना हो। वो जिस चीज के लिए कह दें अधिकारी उसका पालन कर लें, और अगर अधिकारी पालन नहीं करते तो उनकी शिकायत लेकर वो तमाम मंत्रियों और मुख्यमंत्री के पास पहुंच जाएं उन्हें हटाने की मांग को लेकर। लेकिन दुर्गेश्वर लाल शायद ये भूल गए कि किसी भी आईएफएस, आईएएस या आईपीएस अधिकारी को तुरंत सस्पेंड नहीं किया जा सकता और ना ही मंत्री महोदय के पास इतने असीमित अधिकार होते हैं कि वो किसी आईएफएस अधिकारी को सस्पेंड कर दे। मुख्यमंत्री तक पूरे कामों की फाइल जाती है और उसके बाद ही सस्पेंशन होता है और कई बार भारत सरकार के कार्मिक मंत्रालय से उसकी अनुमति ली जानी होती है। अगर किसी अधिकारी के खिलाफ जांच है, गड़बड़ी वो कर रहा है, तो उसके कामों की जांच पहले कराई जाती है, उसके बाद कोई एक्शन लिया जाता है। लेकिन विधायक तुरंत एक्शन लेने की मांग पर अड़े रहे और जब उनकी मांग नहीं मानी गई तो वो अपनी ही पार्टी के मंत्री के आवास के बाहर धरने पर बैठ गए और तमाम तरीके के आरोप उन्होंने मंत्री पर लगाए हैं। मंत्री की प्रतिक्रिया बड़ी स्पष्ट है। वो कहते हैं कि सारे प्रकरण की जांच करा ली जाए, देख लिया जाए कि कौन दोषी है, मतलब डीएफओ दोषी है, स्थानीय ठेकेदार दोषी हैं, स्थानीय लोग दोषी हैं, विधायक का कहना कितना वाजिब है, इसकी पूरी जांच करा ली जाए और जो आरोप उन्होंने व्यक्तिगत रूप से मंत्री पर लगाए हैं उसका भी परीक्षण किया जा सकता है। मंत्री ने उन्हें धक्के देकर बाहर निकाला, इसके लिए कई लोग साक्ष्य हैं वहां पर, क्योंकि नव वर्ष का आगमन हो रहा था, इसलिए बहुत सारे अधिकारी, बहुत सारे स्थानीय लोग जहां के विधायक हैं सुबोध उनियाल साहब नरेंद्र नगर के, वहां के कई स्थानीय लोग उन्हें बधाई देने के लिए पहुंचे हुए थे, कई पत्रकार वहां पर उन्हें बधाई देने के लिए पहुंचे थे, उनकी प्रतिक्रिया लेने के लिए पहुंचे थे, नव नव, नव वर्ष की शुभकामनाएं लेने के लिए पहुंचे थे। तो बहुत सारे लोगों से पूछताछ की जा सकती है और सीसीटीवी कैमरे भी वहां पर है, उनको भी देखा जा सकता है कि क्या विधायक के साथ कोई धक्का मुक्की हुई है या नहीं हुई है। वास्तव में विधायक अपने क्षेत्र में सारे काम अपनी मर्जी से ही कराना चाहते हैं, इस तरीके का आभास होता है और इसके हमारे पास कुछ प्रमाण भी हैं। पिछले साल लगभग इसी समय एक खबर आई थी पुरोला क्षेत्र से ही, जब विधायक महोदय ने कहा था कि उनके फर्जी हस्ताक्षर से एक पत्र जारी हो गया है, मतलब हस्ताक्षर किसी और ने किए हैं, पत्र उन्हीं का है। पत्रांक चूंकि सरकारी एक नंबर होता है वो लेटर हेड पर, वो उन्हीं का है, लेकिन हस्ताक्षर किसी और के हैं। उस पत्र में जो भाषा लिखी हुई थी वो बड़ी चौंकाने वाली थी। उस पत्र में लिखा हुआ था कि इस व्यक्ति को इस काम का ठेका दे दिया जाए। और जब ये बात वायरल हो गई कि मंत्री महोदय, विधायक महोदय कैसे अधिकारियों को किसी को काम आवंटित करने का निर्देश दे सकते हैं, तो विधायक ने उस पर किए हुए साइन से पल्ला ही झाड़ लिया। तो इससे अंदाजा लगता है कि विधायक अपने क्षेत्र में अपनी मर्जी से काम कराना चाहते हैं, वहां पर किसी भी प्रकार का नियम कायदा ना चले, इसको लेकर शायद विधायक की मांग है। अब यह पूरा प्रकरण मंत्री के हाथों से भी निकलकर मुख्यमंत्री के पास पहुंच गया है। क्या मुख्यमंत्री किसी भी विधायक को इतनी खुली छूट दे सकते हैं कि वो अपने क्षेत्र में अधिकारियों को सीधा निर्देश देकर काम करा सकता है, या नियम कायदों के हिसाब से ही वहां पर काम किया जाएगा? क्योंकि नियम कायदों के हिसाब से जब काम नहीं हो रहा था तो भ्रष्टाचार की खबरें आई और उन खबरों का संज्ञान लिया गया, जांच करी गई, फॉरेस्ट के 16 लोगों को निलंबित किया गया और वहां पर नए डीएफओस की तैनाती की गई है। यानी सरकार तो चाहेगी कि काम नियम कायदों के अनुसार हो, तो क्यों विधायक नियम कायदों के हिसाब से काम नहीं होने देना चाहते? अब देखना यह है कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी विधायक की मांग कैसे मानते हैं। क्या हाल फिलहाल में भेजे गए डीएफओस के खिलाफ वो कोई कार्रवाई करते हैं? क्या अपने विधायक के खिलाफ वो कोई कार्रवाई करते हैं कि उन्होंने अनुशासनात्मक कार्रवाई की है, अनुशासनहीनता उन्होंने की है कि अपनी ही पार्टी के मंत्री के लिखे हुए आदेश को हाथ में लेकर फाड़ दिया? ये एक अनुशासनहीनता है और बीजेपी का जो संगठन उत्तराखंड में है उसे भी इस अनुशासनहीनता को देखना चाहिए कि आखिर उसके विधायक कितने बिगड़ैल हैं। अगर वो अपने मंत्री से इस तरीके की हरकत कर सकते हैं तो अपने क्षेत्र में किस तरीके का उद्दंड वो मचाते होंगे। और पिछले कुछ वर्षों से जो काम क्षेत्र में हुए हैं उसकी एक बार फिर से जांच हो जानी चाहिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। अभी के लिए साथियों इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे फिर मुलाकात होगी, लेकिन जाने से पहले मैं आग्रह जरूर करूंगा, खबर अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर कर लीजिए, इस पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर जाहिर कीजिए और साथ में चैनल पर अगर आप नए हैं या इसे आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। नमस्कार।